अच्छी लगी वह खाली ट्राइफिक दबाए गी है देखो बकरा भाग रहा है दोस्तों उसको पकड़ लिया गया इस गाड़े में से चलांग मारकर जो नीचे आ गया था जल्दी से लो सारी मापने सीन मारेंगे आप लोग देख सकते हैं खत्ना हुई बच्छे कि अभी माशाला अभी बन्दा अच्छा खत्ना होगे अभी इंशाला अचा बड़ ब्राइट फ्यूचर है ओ माशाला क्या बखरा है दोस्तों यहां पर क्या है ऐसे लग रहे हैं के बखरे कमंधिया बै इत्री नहीं शुरू से बच्पाने से देखत अब बखरे कमा यह मगरी साल मगर महिंगे बोट चौबी सदार जोडी क्यों है साब इत्ते महिंगे क्यों है साल बढ़ते हारा इतका मैं तरा वर्ण सहला वरे वाई कड़क नोट यहां पर डीलिंग चर रही है बाई कुछ कहना चाहेंगे आप कितने में लिए हैं आप सौ देख सकते हैं यहां पर बखरे के नएने माल आ रहे हैं और पुब्लिक को देखिएगा आप लोग और यहां पर आप लोग देख सकते हैं अब कर देलिंग चर रहे हैं यहां पर अभी भी हाइदराबाद में रात के डाई बच चुके हैं और वहां पर बाचीच चल रही है और भाई आप यहां पर बैठे हुएं कैसे लग रहा है यहां का माहूल आपको बहुत मज़ा आ रहा है दिल गाडन गाडन हो रही है तब से काफी सदा पुब्लिक थी यहां पर बहुत देखेगा दोस्तों यहां पर डिलिंग चर रही है रेट की बात चरी नहीं मेरे भाई थी दोगो मेरे वैं करें बोलता है वहता है है जो भी बैख सेलावे भाई यहां बोलता सफेल भाई शहलाल पर भाई मुझा बेशले काड़ यहां शहले है यहां है पुड्की आपक शाया सवलावर आपिता पुरा उन अच्छाव बोला किता बोर उनों भुर डूल दोन इ कि यह बोले कि डील हुए भाई अभी 16,000 दस रूपे में ले लिए 16,000 दस रूपे में ले लिए 16,000 दस रूपे में जोड़ी आप लोग देख सकते हैं यहां पर सारी मरुकावाई जिसके साथ में मैं आया हुआ हूँ पब्लिक देखिएगा आप लोग रात के बज रहे हैं और अभी भी ट्राफिक फुल है लाइव डेमो देखिएगा आप लोग दोस्तों कड़क नोट यहां पर डीलिंग चर रही है बाई कुछ कहना चाहेंग दोस्तों आप लोगे फूरा माल खतम हो गया ऐसा परवेज भाई का ख्याना है तब से किते बक्रें बेचे आप देड़ सो बक्रें बेच दिये तब से परवेज भाई यह है है हैदराबाद का टूली चौकी एरिया गारी मंगा लो ठीक है ना माय गिने बाद अपन रेट गाड़ी तुम बुला लो बड़े वाई बुक्तर लो 1610 रुपे में एक जोड़ी के हिसाब से यहां पर बेच दिया है परवेज भाई ने टोटल टोटल किते जोड़ियां पूरे के पूरे बकरे खरीद लिये जा चुके दोस्तों टोटल 30 जोड़ी के रहे हैं भाई 16,000 रुपे में पर जोड़ी के हिसाब से यहां पर खरीद लिया गया है यह है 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 अधराबाद स्पेशली यहां का टोली चो की एरिया है कल ही बकरी इद है तो इस वाज़े से पाधिचा जा रहा है यहां पर हे अलग माल जा रहा है यहां मेरे खरीजा चुका है मेरे खैल से सारीम तो कैसा लग रहा है यहां का Mahol है, 연 Пजाइझी है, कबीक तो तो काफी आए है और गल चानदर कंस रहेंगा, उल्हाला को ब अलग से शूट ले लूँगा फिलाल मैं यहां पर बकरा मंडी का ले रहा हूं वहां पर अलग-अलग डिलिंग चर रही अंदर भी खतम हो गया और सारी इस टॉली चो की एरिया दोस्तों ट्राफिक देखेगा रात के पौने तीन बज रहे हैं और यहां पर कितने जदा ट्र इसमें डिसकांट कुछ हो सकते हैं अगर आप आगे तो लेलो क्या है देखेगे डिसकांट को लगा के देढ़े अपन प्रवाइब यह भाई का भी कहना इनोंने भी तबसे देट सो बखरा बेचा थोड़ी तरे पहले बहुत जदा पब्लिक थी दोस्तों यहां पर मुझे चैनल का नाम मेरे व्लॉगर सल्मान की महब बहुत देखिएगा दोस्तों अभी चाहिए इनको मेरा चैनल इस्टान यूट्यूब तो यहां पर भाई ने जो है हमारे चैनल को देख लिया सब्सक्राइब मार लिया नोटिफिकेशन मार दिया शुक्रिया भाई वैसे आप यहां पर क्या कर रहे हैं आपकी जगा तो बंबई में इतने जाता स्मार्ट हो आप बॉलिवड में ट्राइब करो जरा अभी अभी शादी के लिए ऐसो है भाई को अच्छी लड़की मिलना बलके दौा करो भाई बहुत जर्रत है दौाओं की मायूस हो आप अच्छे लड़का नहीं मिल रहे करते बाई का यसा कहना आप क्या कहना चाहते हो ब्रो इसा कुछ भी नहीं है माशालला है अध्राबाद में बु विलायती बोलते है चाहिए विलायती है कितने का ही चालीछ 4500 का क्या रहे हैं इस पर डिसकाउंट भी होगा दोस्तों कितना सबढ़ता से विलायती बकरा दोस्तों जैसे कि आप लोग देख सकते हैं उदर भी बखरे की मंडे लगी हुई उदर भी कई सारे बखरे हैं और सरीम मुझे कह रहा है कि इस बखरे की जो है फोटो लो कितना प्यारा बखरा है दोस्तों आप देख सकते हैं यह मैं 3x में शूट ले रहा हूं इसको कहते हैं विलाइती बगरा इसका रेट कहा जा रहा है 40,000 हाँ सारे में बोलो कहा जाएं कल ही बकरी इद है इस वज़े से यहाँ पर फुल खरीदी चल रही है दोस्तों देखे का आप लोग यहाँ पर बकरे के मंडी लगी हुई है और लेडी जेंड जो है कंटिनुई यहाँ पर तब से खरीदी कर रहे हैं बकरों को वाओ क्या बकरा है वो तो इस बकरे को देखे का दोस्तों आप एक से एक अमेजिंग बकरे दोस्तों मैं ऐसे यह रास्ते से गुजर रहा था कि एक और मुझे खास जबरदस विलाइती बकरा नजर आया है देखे कितना ज़्यादा पाउरफुल है इसका प्राइस क्या है भाई इन भाई का भी यह कहना है कि यह 40,000 का है उदर जो मैंने बकरा देखा था उससे तो बड़ा ही है यह और काफी प्यारा है माशाला यह खुर्बानी का भगरा है देखे कुंटल वजन है इसका गोश उतरता 8085 गोश उतरता इसका सोज़त नाम है चार रात में भगरा ही है यह है इदराफास का टोली चोगी यह राजसे कि मैंने कहा नाइस जूस सेंटर के आसपास के पूरा जो लाइन है पूरी की पूरी भरचुकी है बखरों के मंडी से जैसे कि आप लोग को पता ही होगा वैसे भी हर साल जो यहाँ पर फोली चोगी उपर लगते ही हैं बखरों के मंडिया सो जैसी आपके पास यह वीडियो पहुंचे आप एक मर्तबा यहां पर आकर राउंड जोरो मारिएगा मैं करेंड देता हूं आप लोगों को यहां के बकरे यकीनन पसंद आएगी है और कुछ कहना चाहते हो तुम्हें कैसे लगा यहां के बकरे के मंडिया सारी माशाला है ठीक है रेड भी सही है यहां कुड़ा मार्केट में काफी महंगे बोर रहे हैं लोग है पर ट्रैफिक बह रहे हम लोगां क्या है कैसे लग रहे हैं के बकरे कमण एत्री ने शुरू से बच्पाने से देखें इत्ते मेंडे इत्ते होगे अब बगरे काम आए मगरी साल मेंगे बहुत चाओभी सार जोडी क्यों है साब्सार बढ़ते आरा इट का अगंग जिन इत्ते हमें 14 वादार करेंगे जल्दी पहुंचने की घर तक और हम लोग यहां पर ट्राफिक जाम में फसे वे दोस्तों तब से सारीम जो स्पेशली मुझे चलो भाई लोग बनाते हैं बोलकर मुझे लेकर आया है यहां पर सो यह सारीम की मोहबत है तो सारीम मज़ा आगया एक दमना इससा तब वहला भाई चलो मैं तुमको रात वाले देखाता हूं यहां मंदी रात में लगते हैं पूरे एक दिमज़ा बर्दस स अगबग हम लोग 50 घंटे से ट्राफिक में फसे होगे दोस्तों तो आप लोग समझ सकते हैं कि हमारी जो टेंडेंसी है कितनी कम हो चुकी है फिर पर लोग तब से बर्दाश कर रहे हैं ट्राफिक जाम को पचास घंटे कुछ ज्यादा ही हो गई या ट्राफिक जाम को इतन सब्सक्राइब कर दोस्तों उसको पकड़ लिया गया इस गाड़े में से चलांग मारकर जो नीचे आगया था जल्दी से लो सारी मापने सीन मारेंगे आप लोग देख सकते हैं बकर जो भाग रहा था इसको निकाल कर फिर से डाल दिया भाईयों कि यह मैनत है माशालला जनवर के शौकी ने हम लोग ऐसे ही निकलते हैं रातों में एक्सपीडेंस तो हर साल का अच्छा रहता बढ़िए साल का तो और अच्छा एक्सपीडेंस बड़िया भाई माशालला करो सब्लाइक करो बढ़िए कु शुकर्या भाई दोस्तों यह है है हेधराबाद के मौशाओला काफी जदा अच्छे हैं हम लोग डिटरन हमारे फलैट के तरफ निकल चुके हैं माशाओला काफी जदा मज़ा आया है और कौन-कौन से व्लॉक्स में بनाूं हैदराबाद में कौन-कौन से points पर जाऊं comment section में आप लोग सुझाओ जरूर दीजेगा और अपने चाहने वालों को इस vlog को जरूर शेर कीजेगा तो ऐसे support करते रहें चलते हैं हम लोग मिलते हैं फिर किसी next vlog में किसी और अच्छे से जगे पर किसी और अच्छे से topic के साथ तब तक के लिए stay tuned दूआ में याद रखें and assalamualaikum